नमस्कार दोस्तों, कमाल आर खान आजकल बहुत ज़्यादा चर्चा में है। पहले चुलमान दद्दू से केस को लेकर चर्चा में था, तो फिर उसके बाद दद्दू के सुपर चमचे मिक्का सिंह से बहस को लेकर। अब कमाल आर खान फिर से चर्चा में है। इस बार चर्चा में आने की वजह यह है कि के आर के ने एक ट्वीट किया है जिसमें उसने संदीप सिंह का नाम लिया है। जी हाँ, वही संदीप सिंह जो अपने आप को सुशांत सिंह राजपूत का फ्रेंड बताता था और सुशांत की मौत के समय हर वक्त मीडिया की फुटेज ले रहा था। के आर के ने एक ट्वीट किया है जिसमें उसने ये दावा किया है कि सुशांत की मौत के बाद संदीप सिंह ने उससे कांटेक्ट किया था और कहा था कि वह सुशांत की सपोर्ट में बात नहीं कर सकता, उसे भी इस बॉलीवुड में रहना है, उसे अपनी इस इंडस्ट्री में काम करना है, इसलिए वह सुशांत की सपोर्ट में कोई भी बयान नहीं दे सकता। संदीप ने यह भी कहा कि पूरा बॉलीवुड सुशांत के अगेंस्ट था, हर कोई रिया को फेवर कर रहा था। ऐसे में अगर वह रिया को सपोर्ट करता तो सुशांत के जो फैन हैं वो उसे ट्रोल करते, और अगर वह सुशांत के फेवर में बयान देता तो बॉलीवुड वाले उसके अगेंस्ट हो जाते। इस खबर में कितनी सच्चाई है पहले तो यही कंफर्म नहीं है, लेकिन संदीप बॉलीवुड के अगेंस्ट नहीं जा सकता, ये सच है। संदीप को सुशांत की मौत के समय लगा कि पूरी दुनिया के लोग जो है इस हत्या को आत्महत्या ही मानेंगे, तो सुशांत के नाम पर जो है ज़्यादा से ज़्यादा पब्लिसिटी बटोर ले। वैसे भी ये संदीप सिंह पिछले 10 साल से बॉलीवुड में हाथ पैर मार रहा है, लेकिन बॉलीवुड के लोगों के अलावा शायद ही कोई इसे जानता हो। तो इसने सोचा कि ये अच्छा मौका है सुशांत का दोस्त बन के सारी लाइमलाइट लेने का। इन लोगों को किसी को भी ये एहसास नहीं था कि सुशांत के फैंस तुम लोगों का जीना हराम कर देंगे। इन्हें लगा कि सुशांत को आसानी से रास्ते से हटा दिया है तो अब सब लोग जो है इसे सुसाइड मानकर आसानी से भुला देंगे। लेकिन सुशांत के फैंस ने जिस तरह से रिएक्ट किया और सोशल मीडिया पर जिस तरह सुशांत के सपोर्ट में तूफान मचाया, ये इन लोगों के लिए अविश्वसनीय था। सुशांत के सपोर्ट में संदीप सिंह इसलिए नहीं बोल रहा था क्योंकि ये खुद आरोपियों से मिला हुआ था। यही वजह थी कि पहले इसने लाइमलाइट बटोरी और फिर एकदम से गायब हो गया, क्योंकि ये जानता था कि इसके पास किसी भी सवाल का जवाब नहीं है, क्योंकि उस समय संदीप को लेकर बहुत सारे सवाल उठने लगे थे।